हेलो my dear friends, तो आज हम बात करेंगे Class 8 History का चैप्टर नंबर 6, जिसका नेम है weavers, iron smelters and factory owners. तो इसके अंदर आज हम बात करने वाले हैं वर्ड्स टेल अस हिस्ट्री। तो इसके पिछले वीडियो के अंदर हमने जाना था कि जो इंडियन टेक्सटाइल थी उसके पूरे वर्ल्ड के अंदर बहुत ज़्यादा डिमांड थी। जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी हमारे इंडिया के अंदर आई थी उससे पहले। तो अब हम बात करने वाले हैं कि जो वर्ड्स होते हैं वो भी हमें हिस्ट्री बताते हैं, तो वो कैसे हमें हिस्ट्री बताते हैं उसके बारे में हम जानने वाले हैं। तो European traders first encountered in Mosul, Iraq. तो जो यूरोप था, जिस इसके बारे में मैंने आपको पिछले वीडियो के अंदर भी बताया था। जैसे मान लो ये इंडिया है, तो इंडिया के अंदर यहाँ पे तो इराक है, तो हमने देखा था कि जो एशिया उसके सेंट्रल पार्ट के अंदर, साउथ ईस्टर्न पार्ट के अंदर और वेस्टर्न पार्ट के अंदर तो इंडिया के टेक्सटाइल की सप्लाई होती थी, तो उसके अंदर इराक भी आ जाता है। लेकिन जो यूरोप था वो थोड़ा दूर था, तो इसके कारण इंडिया का जो टेक्सटाइल था वो वहाँ तक पहुँच नहीं पाता था। तो जो हम तो कहाँ पे सप्लाई करवाते थे हमारे टेक्सटाइल की, इराक के अंदर। तो इराक के अंदर हम हमारे टेक्सटाइल की सप्लाई करवाते थे और इराक से जो है तो यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनीज वहाँ पे ट्रेड करती थी। तो बाद में वो इराक से जो इंडिया की टेक्सटाइल का जो कपड़ा था वो ले जाती थी। तो बाद में यूरोपियन ट्रेडर्स को भी इंडिया का जो कपड़ा है वो मिल गया। तो उनको कहाँ पे मिला? यूरोपियन ट्रेडर्स, जो यूरोप के ट्रेडर्स थे फर्स्ट इनकाउंटर्ड, तो उन्हें सबसे पहले हमारा कपड़ा कहाँ पे मिला था? मोसुल के अंदर। और मोसुल कहाँ है? इराक के अंदर। तो इराक के अंदर मोसुल नाम की एक जगह है, वहाँ पे यूरोपियन ट्रेडर्स को इंडिया का कपड़ा मिला था। तो इसी कारण से it was referred as Muslin. तो इसी कारण से इंडिया के कपड़े को बाद में यूरोप के अंदर मुस्लिम नाम से जाने लगे। तो मोसुल से क्या बना? मुस्लिम बन गया। तो जो वर्ड्स होते हैं उनकी भी हिस्ट्री बन जाती है वैसे। तो यूरोपियन ट्रेडर्स को पहले जो कपड़ा था वो मोसुल के अंदर मिला, इसी कारण से उसका नाम मुस्लिम पड़ गया। फिर पोर्टुगीज़, तो पोर्टुगीज़ का फर्स्ट पर्सन कौन था जो इंडिया की कॉस्ट के अंदर आया था, उसका नाम आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर लिख के बताना। तो जो पोर्टुगीज़ थे वो भी हमारे इस वाली कोस्ट के ऊपर ट्रेड किया करते थे। तो केम टू इंडिया, वो इंडिया के अंदर आते थे इन सर्च ऑफ स्पाइसेस। क्या लेने के लिए, वो किसका ट्रेड करने के लिए आते थे इंडिया के अंदर?
स्पाइसेस का ट्रेड करने के लिए। यूरोपियंस को ये भी नहीं पता था कि स्पाइसेस क्या होती है, उनको तो पता भी नहीं था कि खाना कैसे खाते हैं। तो उनको बाद में किसी ने बताया कि अगर हम खाने के अंदर स्पाइसेस, मसाले वगैरह डालेंगे तो जो खाना है उसका टेस्ट ही चेंज हो जाएगा। तो बाद में वो स्पाइसेस लेने के लिए इंडिया के अंदर आते थे। लैंडेड इन कैलिकट, तो वो पहले कहाँ पे उतरे थे? केरल के अंदर। तो केरल के अंदर एक कैलिकट नाम की जगह है, वहाँ पे जो पोर्टुगीज थे वो आके रुके थे। तो कैलिकट पे रुके थे on the coast of Kerala. तो यहाँ पे वो आके रुके थे कौन? पोर्टुगीज। क्या करने के लिए? स्पाइसेस लेने के लिए। अलोंग विथ स्पाइसेस, मसालों के साथ में they took the cotton textiles, वो कॉटन जो टेक्सटाइल थी वो भी साथ में लेके चले गए। स्पाइसेस के साथ में वो कॉटन टेक्सटाइल भी लेके चले गए। तो वो उन्हें केरल के अंदर मिली थी। ये केरल है, उसके अंदर ये जो कैलिकट नाम की कोस्ट है वहाँ पे उन्हें मिली थी। तो इसी कारण से उन्हें कैलिकट के अंदर मिली थी, तो उसका नाम कैलिको पड़ गया। तो कैलिको कैसे पड़ा? क्योंकि पोर्टुगीज़ को वो जो कॉटन टेक्सटाइल है वो कैलिकट के अंदर मिली थी केरल की कोस्ट के ऊपर, तो इसी कारण से उसका नाम कैलिको पड़ गया। Subsequently calico become the general name for all cotton textiles. तो कैलिको तो उन्हें यहाँ पे मिला था। तो जितने भी कॉटन टेक्सटाइल्स थे, फिर जितने भी कॉटन टेक्सटाइल थे, जैसे कॉटन टेक्सटाइल की अलग-अलग वेराइटीज़ होती है, तो कॉटन टेक्सटाइल जितने भी कॉटन टेक्सटाइल्स थे उनका नाम कैलिको पड़ गया, तो उनका नाम कैलिको पड़ गया। तो जितने भी कॉटन टेक्सटाइल्स थे उनका नाम कैलिको पड़ गया क्योंकि वो उन्हें इस कोस्ट के ऊपर मिला था कैलिकट के अंदर। तो हमने वर्ल्ड्स टेल अस हिस्ट्री के बारे में थोड़ा बहुत जान लिया, अब हम आगे बात करेंगे। वर्ल्ड्स टेल अस हिस्ट्री के बारे में अब हम थोड़ा बहुत और जान लेते हैं। तो आपकी बुक के अंदर कोई एक, जैसे मान लो एक पेज दिया हुआ है जिसके ऊपर कुछ यूरोपियन स्टाइल के अंदर कुछ लिखा हुआ है, तो उसके अंदर क्या है, gives us an idea about 98 varieties of cotton and silk cloth. तो वो जो, वो जो पेज है वो एक किसी ट्रेडर का पेज है, तो उसके अंदर बताया गया है कि उसने ट्रेड किया था 98 वेराइटीज़ कॉटन के और सिल्क के। सिल्क क्लोथ के और कॉटन क्लोथ के 98 वेराइटीज़ के जो क्लॉथ है वो बनते थे। तो सिल्क के भी 98 वेराइटीज़ जो होती थी और क्ल-, और जो कॉटन होता है उसकी भी 98 वेराइटीज़ होती थी। तो आप इ-, इन्हीं वेराइटीज़ को देख के ऐसे समझ सकते हैं कि हम कितना बड़ा मार्केट था इंडिया का पूरे वर्ल्ड के अंदर। नोन बाय डिफरेंट नेम्स। अब जैसे ये जो 98 वेराइटीज़ सिल्क की थी या फिर 98 वेराइटीज़ कॉटन की थी, उन्हें भी अलग-अलग नेम से जाना जाता था। जैसे चिंट्ज, कोआसेज एंड बांधना, तो इनका जो ओरिजिन है, इनका जो ओरिजिन है वो इन्हीं के नेम के अंदर ही छुपा हुआ है। तो जैसे चिंच, अगर हम बड़े बुजुर्गों से पूछेंगे तो जैसे विलेजेस के अंदर अधिकतर जो महिलाएं होती है वो चिंच के कपड़े पहनना ही प्रीफर करती है। तो जैसे उन्हें चिंट चिंट बोला जाता है, तो वैसे वो चिंट के अंदर होता क्या है, उसके अंदर फ्लावर्स की डिज़ाइन होती है। तो जैसे फ्लावर्स बने हुए होते हैं, तो किसी कपड़े के ऊपर फ्लावर्स बने हुए हैं और डॉट डॉट लगी हुई है, मतलब वो चिंट की, चिंट का कोई कपड़ा है। कोआसेज, कोआसेज मतलब जैसे हमने हमारे थर्ड चैप्टर के अंदर पढ़ा था इंडिगो के बारे में, तो जो डार्क ब्लू कलर देने के लिए यूज़ में किया जाता था इंडिगो का, तो कोआसेज मतलब जो इंडिगो से कोई भी ड्रेस जो है वो बनाई हुई होती है। बांधना, तो इसके, इसका जो ओरिजिन है वो इसके नेम के अंदर ही छुपा हुआ है। बांधना मतलब किसी भी चीज़ को बांधना। तो ये राजस्थानी जैसे इस, ये जो ड्रेस होती है वो ज़्यादा राजस्थानी स्टाइल के अंदर होती है। जो वुमेन्स होती है वो इसे अपने गले के गले के अंदर बांधती है, तो वो बांधना हो गई। तो इनका जो ओरिजिन है वो इनके नेम के अंदर ही छुपा हुआ है। चिंट मतलब जो कि फ्लावर्स की डिज़ाइन होती है और जो डॉट्स डॉट्स होते हैं वो चिंट का कपड़ा हो गया। कोआसेज मतलब जो इंडिगो से कलर डाई करके बनाया हुआ होता है, और बांधना मतलब जिसे जो राजस्थानी वुमेन्स होती है अपने गले के अंदर बांधती है। तो इतने सारे जो अब जो ट्रेडर्स होते थे यूरोप के, वो इंडिया के अंदर आते थे, इन सभी मटेरियल्स को ले जाते थे और यूरोप के अंदर बहुत ही ज़्यादा महंगे महंगे रुपीज़ के अंदर उनको बेच दिया करते थे। और लोग जो होते थे उन्हें भी इंडिया का जो कपड़ा था वो बहुत ही मस्त लगता था। जो रानी थी वहाँ की, नॉर्मल पीपल तो पहनते ही थे इंडिया के ड्रेसेस को, लेकिन वहाँ की जो क्वीन थी ब्रिटेन की, वो भी खुद इंडिया के जो ड्रेसेस होती है उनको ही पहनना पसंद करती थी। तो क्वीन भी इंडिया के कपड़े ही पहनती थी, चाहे वो गरीब हो चाहे वो अमीर हो, सभी इंडिया की ड्रेसेस ही पहनते थे। तो जो जैसे हमने देखा था कि अलग-अलग जगह से मिले हुए हैं कपड़े, तो उनका अलग-अलग नेम निकल गया। अगर वो मोसुल से मिला हुआ है तो मुस्लिम से मुस्लिम नाम पड़ गया उसका, अगर वो कैलिकट से मिला हुआ है तो उसका कैलिको नाम पड़ गया। तो जैसे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी वो और भी जगह से जो ड्रेसेस हैं वो लेके जाती थी, जैसे कासिम बाज़ार से, पटना से, कैलकटा से, उड़ीसा से और चारपुल से। जैसे कासिम बाज़ार बंगाल के अंदर है, पटना बिहार के अंदर है, उड़ीसा चारपुर जो है ये भी वेस्ट बंगाल के अंदर है। तो वैसे अलग-अलग जगह से जो पीपल थे वो कपड़ा जो है वो ले जाया करते थे, अलग-अलग ट्रेडिंग कंपनीज। तो हमने वर्ड्स टेल अस हिस्ट्री के बारे में भी जान लिया। If anybody have any type of doubt, any type of query, then please mention in the comments below. Thank you so much.